मदद मिलती है यह अपने आप में एक अजूबा है अपने आप में एक करिश्मा है कि जो इतनी सारी सरकारें नहीं कर पारी वो आज सोनुसूद जी कर रहे हैं तो अभी इनके साथ काफी लंबी बात्चीत हुई हमने समझा इनके सारे जो काम इसके उपर काफी लंबी बात्चीत हुई जो जो काम ये कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं इतना बड़ा नेटवर्क इन्होंने कैसे बनाया इतने रिसोर्स कैसे आए हमने दिल्ली सरकार में जो अच्छे काम चल रहे हैं उसके बारे में भी सोनु सूजी को हमने बताया एक जो अच्छा डवलप्मेंट है कि जो हमारा दिल्ली में हम देश के मेंटोर्स नाम से कारेकरम अभी पाइलिट बेसिस पे चल रहा था अब कुछ दिनों के बाद इसको लॉंच किया जाएगा मैं बहुत ब्रीफली इसको बता देता हूँ कि जैसे जो खासकर सरकारी स्कूलों में हमारे बच्चे पढ़ते हैं वो बच्चे बहुत गरीब बैक्राउंड से आते हैं उन बच्चों के परिवारों में उनको सही दिशा और गाइडन्स देने वाले लोग कम होते हैं मान लीजिए कोई बच्चा फैशन डेजाइनर बनना चाहता है कोई बच्चा सिंगर बनना चाहता है कोई बच्चा कोई पर्टिकलर केरियर उसे पता नहीं होता मैं कहां जाओं किसके पास जाओं कैसे जाओं उसके परिवार के लोग भी उसको नहीं बता पाते ऐसे में हम लोग अपील कर रहे हैं देश के लोगों से जो पढ़े लिखे लोग हैं आप आईए, सामने आईए, और सरकारी स्कूल के एक, दो, तीन जितने भी आप बच्चे ले सकते हैं, आप उतने बच्चों को के मेंटॉर बनिये, तो उन से आप लगातार फोन पे बातचीत करते रहिए, उनको फोन पे आप गाइड करते रहिए, बच्चे आपको फोन करकर के पूछते रहेंगे और कई बर बच्चे स्ट्रेस में होते हैं हमने देखा है कि इस वाले एज ग्रुप के अंदर सुइसाइड भी बढ़ते जा रहे हैं स्ट्रेस में होते हैं तो अगर उनके साथ कोई है जिसके साथ वह मन हलका कर लें तो वह बड़ा उसका अच्छा उन्होंने का है कि वो भी कुछ बच्चे बच्चों के मेंटॉर बनेंगे और वो लोगों को अपील करेंगे देश भर के लोगों को कि वो भी मेंटॉर बने अमें सोनु सुझी से रिक्वेस्ट करो हूँ आप्रूर थांकि तो मच अविन सर मनिक सर अगर भागा भाई वर गिविंग मी इस ऑपरिशुनिटी कि आज मैं इस प्लैटफर्म के हूँ विजिनरीज के साथ मैं सर को विजिनरीज ले बोलता हूँ कि जब एजुकेशन का नाम आता है तो देश में दिली का नाम हमने हमेशा देखा है कि अगर एजुकेशन हो तो डेली जैसी हो and I think it's very important कि हमारे देश में अगर ग्रोथ तभी हो सकती है जब एजुकेशन का स्तर बढ़ेगा और मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि डेली में किस लेवल का चेंज़ आया है and all thanks to sir for that जब lockdown शुरू हुआ you know लाखों migrants के साथ लोगों के साथ जुड़े उनकी medical की problem देखी तो एक education एक बहुत बड़ा मुद्दा था पहले lockdown में करीबन 2000-2200 बच्चों को हमने बढ़ाया और अभी करीबन 20,000 बच्चों को you know as suit charity foundation हम लोग पढ़ा रहे हैं लेकिन जैसा अरविंसर ने कहा कि एक बहुत बड़ा question mark होता ह कि उनको पता नहीं कि क्या करना है मैं क्या करूं कई बार हमारे जो अच्छी families के माबाब होते हैं उपड़े लिखे होते हैं बता दें कि भईया आपको engineer बनना है doctor बनना है MBA कीजिए कोई भी कीजिए लेकिन ऐसे बहुत सारे families हैं जिनको बताने वाला कोई नहीं उनको एक रास्ता तो दे दिया आपने एक platform दे दिया अच्छा school दिया अच्छा सर दिया लेकिन उन्हें बताने वाला नहीं कि आप करें क्या दिशा कौन सी पकड़े तो उस समय हमें वो लोग चाहिए जो एक बहुत experience साथ में लेकर आते हैं जो आपके mentor बनते हैं जो आपको बताते ने एक वो मौका दिया है आपको अच्छा काम करने का हम हमेशा बोलते कि हैं मैं करना चाता हूँ पहले मैं कुछ बन जाओं मैं उस लाइक बन जाओं फिर मैं कुछ करूँगा मैं establish कर लूँ मैं अपना business establish करूँ या मैं successful हूँ तो मैं जाके मदद करने की कोशिश वो एक बचे का, दो बच्चों का, दस बच्चों का मेंटौर बन सकता हूँ, उसे बता सकता है कि आप लाइफ में क्या करें, क्या ना करें मरीक सार अभी मुझे से शेयर कर रहे थे जो मैं बहुत अच्छे ढंक से रिलेट कर बारा था कि हमें पता नहीं चलता कि हम किस से पूछे मैंने मैं खुद एक इंजिनियर हूँ जब 11-12 था तो उस समय दो ही प्रिफेशन होते थे या तो डॉक्टर बन जाओ या एंजिनियर बन जाओ तो एंजिनिरिंग करने चलेगे हम लोग लेकिन आज इतने ज़्यादा प्लैटफॉर्म से इतने ज़्यादा एविनी से और इतनी ज़्यादा रास्ते खुल गए हैं जहां पर लोगों को पता नहीं है पर लोग जो इन रास्तों से औरड़ी गुजर चुके हैं या कुछ सफर तै कर चुके हैं उन लोगों को मेंटॉर बनने का बहुत बड़ा मौका है बताने का बहुत बड़ा मौका है कि आप आएं हाथ थामें मेरे साथ करन भाई भी बैठे हुए मैं इनको पिछले 10-12 साल से जानता हूं लेकिन जब लॉक्डाउन हुआ तो हमारी दोस्ती का एक अलग रास्ता इसलिए मिला क्योंकि हमने बोला कि चलो हम बच्चों का भविश्य बदलने कोशिश करते हैं उनको करने की पढ़ाने की कोशिश करते हैं और आज हम हजारों बच्चों को पढ़ाए भी so my request to everyone जो भी listeners है या हमें सुन पा रहे हैं आज आपको एक अच्छा काम करने का मौका दिया जा रहा है देश का मेंटॉर बनने का मौका मिला जा रहा है हम लोग हमेशे शिकायत करते हैं की भी या हमारे लिए फलाण आदी कुछ नहीं करता हमारा ये हक बंता है हमने वोट दिये वो क्यों नहीं करते मुझे लगता है शिकायत करना बहुत आसान है और खुद काम करना थोड़ा सा मुश्किल क्योंकि हमें पता नहीं है हमें दिशा नहीं मनती I think आज दिल्ली सरकार ने एक प्लैट्फॉर्म खोल के देश के मेंटॉर्स का प्लैट्फॉर्म नहीं बनाया बलकि आपके लिए एक प्लैट्फॉर्म बनाया है देश के लिए कुछ करने का so be a part of it चुनिए उन बच्चों को आज हर एक बच्चा गर आप एक भी बच्चे को दिशा दे पाते हैं और उसे बना पाते हैं so I think उससे बड़ी देश भक्ती वाली कोई फिली नहीं होगी और उससे बड़ा देश को योगदा नहीं होगा अगर आप वो कर पाएं so I think it's a great opportunity और I feel blessed कि आज under the leadership of Arvind sir, Manish sir and Raghav bhai कि they've given me an opportunity कि मैं और हजारों नहीं लाकों लोगों तक लाकों students तक पहुंच पाऊं so I think together we can and we will और बोल देना है कि जो मुश्किल में साथ में खड़ा वोही सबसे बड़ा so I think वो समय आ गया है कि हमें सब के साथ में खड़े होना है और you know करके बताना है so thank you so much for this sir sir any discussion about Punjab elections because obviously no politics कोई politics यह उससे भी बड़ा मुद्दा है मुझा लगता है इससे बड़ा कोई मुद्दा नहीं हो सकता my question is on are you interested in fantastic elections either you or anybody sir sir एक-एक करके मैं पुछता हूँ sorry sir एकी सवाल है there's nothing political मैं हमेशा maintain करता रहा हूँ कि लोग हमेशा बोलते हैं कि आप कोई अच्छा काम करना है तो politics में आईए यह क्यों नहीं आ सकते बहुत कमाल का field and I think अगर आप आए तो one has to be blessed but as of now we haven't discussed anything political because यह मुझे लगता है यह मुझे लगता है यह मुद्दा उससे भी बड़ा है and this is above all like I said you know we haven't discussed anything political हम इसी में इतना मज़ा आ रहा था बात करने में की और यह करें तो कि जी सर सर जो अच्छा काम करें सारे अच्छी है मुझे कल क्यों आप अच्छा काम करें मापके पीछे पीछे आ जाँगा sorry सर सर मुझे ना मैं मैं बता रहा हूँ पिछले जब मैं मुझे पता भी नहीं था तब से मुझे आफ़र्स आती रही है लेकिन मैंने कभी सोचा नहीं करने का और किसलिए कभी प्लिटिकल डिस्केस नहीं प्याएं मुझे ऐसा लगता है कि जिसकी सोच है उसको दिशा अपने आप दिख जाती है और जो अर्ण सर की लिडर्शिप में डेली में हुआ है वो किसी को बताने के जूरत नहीं वो सिर्फ एक्सपिरियन्स किया जा सकते है और मुझे लगता है ना सिर्फ पंजाब देश के हर कोने में होना बड़ा इंपोर्टन है हर एक जी साथ यह आपके मादिस प्रख़ेंट कोई पॉलिटिकल मतलब दूर दूर तक नीए हमने सोचा हम चाहे पिए और देश के मेंटर बनने की कोशिश कर रहे हैं तो पतार कुछ अब कारिफान कर दोगा है कि भी जो लॉंच होगा इसका देश के मैंने बताये कि सोनु जी उसके ब्रैंड अमपसेडर है लगबग around mid September date अभी fix कर लेंगे उसका program का launch होगा अभी pilot project हमने किया था पिछले एक तेड़ साल से वो pilot project बहुत successful रहा हमारा जो mentors थे उनके भी experiences बहुत अच्छे थे जो बच्चे थे उनके भी experiences बहुत अच्छे थे तो mid September में इसको करेंगे जहां तक film policy है मैं आप से discuss करना पूए गया दिल्ली सरकार अब एक film policy लेकर आ रही है तो मैं पहली film लेकर आता हूँ सर मैं आज मुलाकात हम डेड़ घंटा वेटे लेकिन हम ये mentor वाले कारेकरम में और इनके काम को सुनने में और इसमें इतने जादा मश्बूल हो गया वो डिसक्ष करने का मोका नहीं मिला बट उसको फाइनलाइज करने के पहले we will definitely show it to him and have his influence तो सुंपेशर है जादा मशबूल है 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 हम रोड रहे है थैंक्यू थैंक्यू तो मच्छ थैंक्यू थैंक्यू सो मच्छ